हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का टॉपर GYAN ACADEMY में। तो आप सभी के लिए आ चुकी है इंडियन रेलवे में, भारतीय रेलवे में नई भर्ती, ठीक है। आप सभी को पता है टेक्नीशियंस की जो भर्तियां हैं वो आ चुकी थी पहले ही, ठीक है। काम क्या होता है वो आप सभी को यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, देख लेंगे एक बार। ये काम होता है टेक्नीशियंस का। तो इसकी जो भर्तियां आ चुकी हैं और ये पे जो ग्रुप डी का लेवल होता है ना उसके ऊपर होती है, बहुत ज़्यादा ऊपर होती हैं। यहाँ पर आप लोग देखेंगे, मैं आप सभी को सारी चीज़ें दिखाऊंगा। और अपनी बात करूँ तो मैं ऑलरेडी सिलेक्टेड था इंडियन रेलवे से, ठीक है, जो कि मैं स्किप कर चुका हूँ। तो चलिए बात शुरू करते हैं। यहाँ पर आप सभी का आता है, आपको दिखाता हूँ मैं सारी चीज़ें। तो यहाँ पर ये जो भर्ती है उसके जो फॉर्म फिलअप हैं वो आज से यानी कि 9 मार्च से फॉर्म फिलअप होने स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप सभी लोग जो भी इसका फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं वो 9 तारीख से, 9 मार्च से फॉर्म फिलअप करना शुरू कर दें। last date 8 अप्रैल होगी, 8 अप्रैल last date है, ठीक है। और फॉर्म की जो आप सभी की फीस है, जो सुधार उधार है, वो 9 तारीख से होने शुरू हो जाएंगे। उसको छोड़ते हैं। qualification, एज लिमिट और टोटल वैकेंसीज कितनी है। और सभी बच्चों के लिए बहुत बुरी खबर भी है इस उसके साथ में, क्योंकि सभी बच्चों ने सोचा था कि इस बार क्या होगा कि आप सभी के लिए यहाँ पर, तो यहाँ पर अगर आपको बात करते हैं, इसमें आईटीआई मांगी गई है, ठीक है। आईटीआई या फिर बीए बीटेक आप सभी का जो कुछ है वो आपका लगेगा, या फिर आपकी आईटीआई आप सभी के पास में होनी चाहिए, जो कि बुरी खबर है। अगर टोटल वैकेंसीज की बात करते हैं तो टोटल वैकेंसीज बहुत ज़्यादा हैं। यहाँ पर देखेंगे आप सभी लोग 1092 से लेकर 8052 वैकेंसीज यहाँ पर होने वाली हैं। आपको मैं दिखाता हूँ इसको बड़ा करके। यहाँ पर ये, ये वैकेंसी आप सभी की यहाँ पर है, काफ़ी वैकेंसीज हैं। एज लिमिट 18 से लेकर 36 साल के बीच में जिसकी एज है वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। पहले क्या सिनेरियो था कि इसमें वो फॉर्म अप्लाई कर सकते थे जो कि ट्वेल्थ पास हो, बारहवीं पास हो, वो भी पीसीएम फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से, ठीक है। जिसके पास फिजिक्स और मैथ्स था वो इसका फॉर्म अप्लाई कर सकता था, मगर क्या करा, चेंज करा, क्या करा, ठीक है। तो ये बहुत गलत हुआ है। आगे बात करते हैं, आगे देखते हैं। जो फॉर्म भरने की फीस है वो होगी पाँच सौ रुपये जनरल और ओबीसी वालों के लिए। और यहाँ पर अगर बात करते हैं एससी एसटी के लिए दो सौ पचास रुपये फीस होगी और आपको रिफंड मिलेगा बाद में, उसकी बात अलग है। एंड ये दो तरीके के बढ़ती हैं, ग्रेड वन ग्रेड थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करते हैं ग्रेड क्या करा इन्होंने, हाँ यहाँ पर ये वैकेंसी दे रखी है। qualification जो ग्रेड वन है उसके लिए बीई बीटेक या फिर डिप्लोमा बीएससी इंजीनियरिंग डिग्री से चाहिए अगर आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, ठीक है। अगर आपके पास वो नहीं है तो क्लास टेंथ के साथ में आईटीआई सर्टिफिकेट जिसके पास है वो लोग इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। दोनों qualification हो चुकी है, ये चीज मेन है। आगे बात करते हैं, एज में छूट मायने करती है, एज में छूट वो है एस सी एस टी के लिए पाँच साल की छूट, ओबीसी के लिए तीन साल की छूट है जो कि जनरल कैटेगरी के लिए दे रखी है। उसके अलावा यहाँ पर हो चुके हैं, यहाँ पर देख सकते हैं आपकी last date क्या होनी चाहिए, किस किस के बीच में हो, दो सात उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर, ठीक है, दो सात उन्नीस सौ पचासी, ये डेट दे रखी है, आप लोग यहाँ पर देख लें, ये आपकी डेट जो भी है ये दे रखी है, ठीक है। और निचली सीमा जो है वो दे रखी है एक सात दो हज़ार छः से बाद का बच्चा पैदा हुआ ना हो, ठीक है। आगे बात करते हैं आप सभी के नीचे आप सभी का आता है एग्जाम, ठीक है। एग्जाम में क्या क्या होगा वो मेन चीज है, तो यहाँ पर देख लेंगे आपके एग्जाम में यहाँ पर ग्रेड वन में जीके के दस क्वेश्चन, रीजनिंग के पंद्रह, कंप्यूटर के बीस, मैथ्स के बीस और विज्ञान के थर्टी फाइव क्वेश्चन होंगे। कुल मिलाकर सौ क्वेश्चन, सौ नंबर का पेपर होगा। और इस पेपर की कुछ खासियत आपको बता देता हूं, यहाँ पर ये 90 मिनट का पेपर होगा, सौ क्वेश्चन इसमें होंगे, वन बाई थ्री की नेगेटिव इसमें दी जाएगी, ठीक है। अगर जो जिसमें आठ हज़ार से के बराबर वैकेंसीज हैं उसका पेपर सिंपल है, सेम रेलवे ग्रुप डी यानी कि उसकी तरीके का प्रश्न है, थोड़ा सा अलग उससे। पचास पच्चीस क्वेश्चन आपसे भी के मैथ्स, पच्चीस क्वेश्चन रीजनिंग, चालीस क्वेश्चन साइंस के होंगे और दस क्वेश्चन जीके के। कुल मिलाकर सौ क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में पूछे जाएंगे और सौ अंक के होंगे। सेम प्रोसेस होगी और आप सभी का सिलेक्शन भी प्रोसेस सेम होने का, ठीक है। बाकी चीज आप सभी के अलग अलग, आप सभी के जोन से अलग अलग वैकेंसीज हैं, वो आप सभी लोग बाद में देखेंगे, ठीक है। आपको जो बताना था बता चुका हूँ। कंफ्यूज हो किसी भी चीज को लेकर तो आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक है। और देखो एक बार सिंपल ही चीज है, रेलवे में आपने आपने एक बार सिलेक्शन ले लिया तो आपका क्या होता है कि सिलेक्शन लेने के बाद सबसे आसान होता आप सभी के यहाँ पर बन जाता है। GYAN ACADEMY टेलीग्राम है, जाएं जाकर इसको ज्वाइन कर लें, ठीक है। लिंक इसका वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। यहाँ पर आप सभी को पीडीएफ से लेकर सारी चीजें होंगी, डिटेल एनालिसिस आप सभी का यहाँ पर आप सभी को पहले ही मैं यहाँ पर कर देता हूँ और कोई भी डाउट आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक है। बाकी आप लोग तैयारी करना चाहते हैं, अगर आप लोग एलिजिबल हैं तैयारी शुरू कर दी, टाइम कम है, एग्जाम आप सभी का बहुत फास्ट फॉरवर्ड में कराते हैं, ठीक है। और टीसीएस ही इसका एग्जाम यानी कि कराएगा, एग्जाम पेपर रेलवे सेलेक्ट करता है, एग्जाम टीसीएस कराएगा यानी कि वेंडर, ठीक है। तो जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं आपके अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर।